नमस्कार, देश टीवी के प्रतिदिन समाचार में आप सबका स्वागत है। बढ़ते हैं खबरों की ओर और देखते हैं खबरों की सुर्खियां। छत्तीसगढ़ दौरे पर आ रहे राहुल अमित, चुनावी रणनीति पर दोनों दलों में होगा मंथन। गांजा आरोपी चढ़ा पुलिस के हत्थे, ट्रेवल बैग में मिला 36 किलो गांजा। राज्य सरकार ने आयोजित की यूथ फॉर एकात्मता, प्रदेश के 15 लाख युवाओं ने लिया भाग। और Chhattisgarhi film I love you प्रदेश के सिनेमाघरों में हुई रिलीज, सकारात्मक रहा दर्शकों का रुझान। अब देखते हैं खबरें विस्तार से। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह और कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी प्रदेश के एक दिवसीय दौरे पर छत्तीसगढ़ आने वाले हैं। वहीं दोनों अध्यक्ष अपने अपने दलों में जोश भरेंगे ताकि आने वाले चुनाव में जीत पा सके।
बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह 10 जून के बाद दूसरी बार 22 अगस्त को एक दिवसीय दौरे पर छत्तीसगढ़ आने वाले हैं। शाह रायपुर में शक्ति केंद्र प्रभारियों और समन्वयकों के सम्मेलन को संबोधित करेंगे। प्रवास के दौरान अमित शाह प्रदेश पदाधिकारियों के अलावा कोर ग्रुप की बैठक में भी शामिल हो सकते हैं। प्रदेश में भाजपा का वोट प्रतिशत बढ़ाने के साथ साथ बूथ को मजबूत किए जाने की रणनीति पर मंथन भी किया जाएगा। अमित शाह ने छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव में पैंसठ सीट जीतने का लक्ष्य प्रदेश नेतृत्व को दिया है। लिहाजा इस लक्ष्य को पूरा किए जाने को लेकर प्रदेश संगठन की रणनीति की समीक्षा भी अमित शाह करेंगे। पार्टी सूत्रों की माने तो अमित शाह प्रत्याशी चयन के मापदंड को लेकर भी मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह, प्रदेश अध्यक्ष धरमलाल कौशिक समेत संगठन के तमाम आला अधिकारियों से टिकट चयन के मापदंडों को लेकर भी रायशुमारी कर सकते हैं। बीजेपी अपनी चौथी पारी को लेकर काफी संजीदा है। ऐसे में माना जा रहा है कि मंत्रिमंडल में दाग लगे चेहरे को हटाया भी जा सकता है। अमित शाह के दौरे की मुख्यमंत्री ने पुष्टि कर दी है।
राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का बहुत बड़ा एक दिन भर का प्रयास है। उसमें बाईस हजार कार्यकर्ताओं के साथ सीधी बातचीत करेंगे, जो बूथ स्तर के कार्यकर्ता हैं उनका मार्गदर्शन मिलेगा और बाकी रणनीति में भी उनसे चर्चा करेंगे।
वहीं कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी भी 17 मई को छत्तीसगढ़ प्रवास पर आए थे। इसके बाद फिर 16 या 17 अगस्त को भी राहुल गांधी फिर से प्रदेश पर आने की संभावना प्रबल है। ऐसे में कांग्रेस के संचार विभाग के अध्यक्ष शैलेश नितिन त्रिवेदी ने अमित शाह के दौरे को राहुल गांधी के दौरे से जोड़ दिया है। त्रिवेदी ने कहा कि भाजपा अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह को राहुल गांधी के दौरे के चलते बुलाया है, लेकिन भाजपा में वे जोश नहीं भर पाएंगे, बल्कि राहुल के दौरे से कांग्रेस में जोश का संचार और अधिक बढ़ेगा।
जैसे ही कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी के आने का समाचार मिला, भारतीय जनता पार्टी सशंकित हो गई। भारतीय जनता पार्टी ने तत्काल हड़बड़ी में अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह का कार्यक्रम तय किया है। हालाँकि अमित शाह और राहुल गांधी की कोई तुलना नहीं है। राहुल गांधी देश के तरुणाई के नेता, देश में समरसता की सबको साथ लेकर चल राजनीति के प्रतीक हैं। अमित शाह का आना भारतीय जनता पार्टी में कोई उत्साह नहीं भर पाएगा, लेकिन कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी का दौरा नई ऊर्जा का संचार करेगा और कांग्रेस और ताकतवर होकर उभरेगी।
बहरहाल चुनावी सरगर्मी में किसी भी दल के राष्ट्रीय नेतृत्व का दौरा पार्टी के लिए काफी मायने रखता है। ऐसे में दौरे को लेकर आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला भी जारी रहना लाजमी है। अब देखना है कि दोनों प्रमुख दलों के राष्ट्रीय अध्यक्ष अपने अपने दलों में कैसे कसावट लाते हैं। देश टीवी के लिए कैमरामैन एस गणेश के साथ स्वरूप भट्टाचार्य की रिपोर्ट।
विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के साथ बसपा के गठबंधन को लेकर राजनीति तेज हो गई है। गठबंधन की खबर पर सियासी हालात भी बदलने लगे हैं और साथ ही कांग्रेस के गठबंधन पर भाजपा के उपाध्यक्ष सुनील सोनी ने प्रदेश कांग्रेस को मुद्दा विहीन और चेहरा विहीन करार दे दिया है, जिससे लेकर सियासी गर्माहट भी पैदा हो गई है।
विधानसभा चुनाव के समय कांग्रेस के साथ बसपा के गठबंधन को लेकर काफी सरगर्मी तेज हो गई है। हालाँकि प्रदेश कांग्रेस ने अब तक गठबंधन पर कोई खुलकर बात नहीं किया है। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष ने भी किसी प्रकार के गठबंधन पर अपनी राय नहीं दी है, लेकिन सूत्रों की माने तो दिल्ली में दोनों ही दलों के राष्ट्रीय स्तर के नेता गठबंधन को लेकर चर्चा किए हैं। प्रदेश कांग्रेस ने हालाँकि बात को स्वीकार किया है। आपको बता दें कि बसपा छत्तीसगढ़ में कांग्रेस से 90 में से 5 सीट पर गठबंधन के लिए लगभग तैयार है, लेकिन राष्ट्रीय नेतृत्व से हरी झंडी दोनों ही दलों को अब तक नहीं मिली है। ऐसा माना जा रहा है कि आने वाले समय में कांग्रेस प्रदेश में बाबा साहेब अंबेडकर के नाम को लेकर बसपा से गठबंधन कर सकती है। गठबंधन की खबर पर सियासी हालात भी बदलने लगे हैं। कांग्रेस के गठबंधन पर भाजपा के उपाध्यक्ष सुनील सोनी ने तो प्रदेश कांग्रेस को मुद्दाविहीन और चेहराविहीन करार भी दे दिया है। साथ ही आने वाले चुनाव में कांग्रेस का सुपड़ा साफ होने की बात भी कह दिया है और भाजपा की जीत को सुनिश्चित बता दिया है।
देखिए, आज कांग्रेस अपने आप को असहाय महसूस कर रही है और वो अच्छे से जानती है कि चौथी बार रमन सिंह जी की सरकार बन रही है, तो अव्यवहारिक गठबंधन के लिए भी कांग्रेस तैयार है और बसपा तैयार नहीं हो रही है। सबसे बड़ी बात है कि उनसे गठबंधन किया जाए कि नहीं किया जाए। तो कांग्रेस की जो स्थिति है आज बहुत दयनीय है, क्योंकि एक अविश्वास का वातावरण है, कार्यकर्ताओं में मन में विश्वास नहीं है कि अगर मान लीजिए कि हम चुनाव मैदान में उतरते हैं तो कांग्रेस पार्टी के किस नेतृत्व के, किस चेहरे के आधार पर हम सामने में जाएँ। तो चेहरा विहीन, मुद्दा विहीन अगर कांग्रेस है तो छत्तीसगढ़ की जनता अच्छे से जानती है कि जिस प्रकार से विकास चल रहा है उस विकास के क्रम में बाधा उत्पन्न नहीं किया जाए और छत्तीसगढ़ देश का अग्रणी राज्य जो है डॉक्टर रमन सिंह जी के नेतृत्व में बन सकता है, ये जनता का अपना विश्वास है।
वहीं प्रदेश कांग्रेस के संचार विभाग के अध्यक्ष शैलेश नितिन त्रिवेदी भाजपा के उपाध्यक्ष सुनील सोनी के गलत बयानबाजी से काफी खफा हो गए हैं। उनकी माने तो चुनावी परिदृश्य में गठबंधन राष्ट्रीय नेतृत्व द्वारा किया जाता है, ऐसे में भाजपा उपाध्यक्ष की ऐसी बयानबाजी सीमा को लांघने वाली प्रतीत होती है।
सुनील सोनी जी ने अपनी समझ के मुताबिक ये बात कही है। मैं आपसे इस बात को फिर से दोहराना चाहूँगा कि इस गठबंधन के पीछे छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान और पूरे देश की जो राजनीतिक परिस्थितियाँ हैं उनके आधार पर कोई निर्णय होगा। ये बात सुनील सोनी जी या शैलेश नितिन त्रिवेदी या छत्तीसगढ़ में किसी कांग्रेस, भाजपा या बसपा के नेता के स्तर की बात नहीं है। इस पर कोई भी निर्णय राष्ट्रीय स्तर पे लिया जाएगा। सुनील सोनी जी क्यों इस पर टिप्पणी कर रहे हैं? मैं मानता हूं कि वे अपनी सीमा रेखा को लांघ कर ऐसी बात कर रहे हैं।
बहरहाल कांग्रेस का बसपा के साथ गठबंधन की खबर काफी पहले से ही चल रही है। ऐसे में अब देखना है कि प्रदेश कांग्रेस के 90 सीटों पर लड़ने के दाव को कांग्रेस का राष्ट्रीय नेतृत्व मानता है या फिर गठबंधन का सहारा लेता है, यह तो समय बताएगा। देश टीवी के लिए कैमरामैन एस गणेश के साथ स्वरूप भट्टाचार्य की रिपोर्ट।
राजधानी में एक बार फिर पुलिस ने गांजा तस्करों पर बड़ी कार्रवाई करते हुए 36 किलो गांजा बरामद कर तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। ये तीनों आरोपी बिलासपुर के रहने वाले हैं और जो बस में ट्रैवल बैग लेकर 36 किलो गांजा लेकर रायपुर में छोड़ने आए थे। राजधानी में लगातार बढ़ रहे गांजे के तस्करों को रोकने के लिए पुलिस प्रशासन लगातार कार्रवाई कर रही है, लेकिन उसके बावजूद भी राजधानी में गांजे की बिक्री में खासा कमी आते नहीं दिख रहा है। शुक्रवार को देवेंद्र नगर पुलिस को जानकारी मिली कि तीन युवक बिलासपुर से 36 किलो गांजा लेकर बस से रायपुर आ रहे थे। जानकारी मिलते ही पुलिस ने घेराबंदी कर तीनों आरोपियों को धर दबोचा और उनके पास से गांजे के तीन बड़े बैग को जब्त कर लिया। पुलिस ने बताया कि इससे पहले भी एक बार गांजे की तस्करी कर चुके हैं, तभी से पुलिस इनकी तलाश में थी। पुलिस द्वारा आरोपियों से पूछताछ करने पर पता चला है कि तीनों आरोपियों में से दो राहुल और रवि सगे भाई हैं, जो बीई इंजीनियरिंग किए हुए हैं और एक एमएससी कंप्यूटर का स्टूडेंट है।
वाहनों की चेकिंग के दौरान पंडरी बस स्टैंड में तीन संदिग्ध युवकों की चेकिंग की गई, जिनके पास से तकरीबन 36 किलो गांजा बरामद हुआ। जब प्रारंभिक पूछताछ में ये बात पता चली कि तीनों स्टूडेंट है और जो कि एक जो इसमें दो लोग सगे भाई हैं और एक उनका साथी है, जिसमें राहुल तिवारी, रवि तिवारी और आशुतोष साहू तीनों ये बिलासपुर में रह के पढ़ाई कर रहे थे और इन्होंने पहले भी एक बार गांजा का खेप बिलासपुर में खपाया था और कल इनका दूसरा प्रयास है जो पुलिस की सजगता से धरे गए और जिनकी गिरफ्तारी की गई है और उनको अभी जुडिशल रिमांड पे न्यायालय भेजा गया है। और लगातार ये चेकिंग जारी रहेगी और जो भी इस इस गतिविधियों में शामिल उनको निश्चित ही।
हम लोग को नहीं मालूम सर हम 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 तो कल पहली बार सर मुझको नहीं मालूम कल पहली बार आया हूँ सर इसके इसके बारे में। मुझे कुछ नहीं पता इसमें क्या था कैसा नहीं था पर ये मालूम था कि मुझे जाना है लेकिन आने के लिए बोला था बस। वही जिसको देना जिस जिन्होंने लेना था वही। नहीं पता सर मुझे कर रहा हूँ सर मैं मैं भी। सब पैसे मतलब कि बोले थे तो कुछ पैसे देना चाहिए।
बस में आए थे वहाँ पे दूसरे आदमी ने हम लोग को सामान दिया था और बोला था वहाँ पे रायपुर में छोड़ देने के लिए और रायपुर से दूसरा बिलासपुर में जाके माल छोड़ देना था बस। बोल रहे थे वो किसी और को दे डॉक्यूमेंट्स है किसी और को दे देना वहाँ पे। सर अभी मैं ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुका हूँ और अभी जॉब सर्च कर रहा हूँ जॉब के लिए। मेरा बीटेक है। सर यूपी के हैं। नहीं सर सर फोर्सफुली हो गया था।
इससे पहले भी पुलिस प्रशासन द्वारा शहर में गांजे को लेकर कई बार अभियान चलाया गया है, लेकिन उसके बावजूद शहर में गांजे की बिक्री निरंतर जारी है। शहर में गांजा बेचने वालों ने पुलिस से बचने के लिए टाइमिंग तक चेंज कर दिया है। वहीं पुलिस का कहना है, हमें पुख्ता जानकारी नहीं मिलने की वजह से हम उनके ठिकानों पर धावा नहीं बोल पा रहे हैं। देश टीवी के लिए कैमरामैन ऋषि नेताम के साथ कुलभूषण सिंह की रिपोर्ट। महाराष्ट्र के बाद अब राजधानी में भी शिवसेना ने मल्टीप्लेक्स सिनेमा घरों में धावा बोल दिया है। शिवसेना का कहना है कि राजधानी के मॉल्स में सिनेमा घरों के मालिक मनमानी वसूली कर रहे हैं। थिएटर में यूँ तो टिकट बहुत ज्यादा होती है, उसके ऊपर वहां खाने पीने की वस्तुओं में भारी लूट होती है।
राजधानी में शिवसेना द्वारा सभी मॉल में ज्ञापन सौंपा गया और मॉल मालिकों के खिलाफ काफी नारेबाजी की गई। शिवसेना द्वारा ज्यादा उग्र होने पर मॉल मैनेजर ने पुलिस को बुला लिया और शिवसेना कार्यकर्ताओं को काबू में लाया गया। शिवसेना का आरोप है कि मॉल में मूल्य नियंत्रण प्रणाली पूरी तरह ध्वस्त हो गई है। थिएटर मालिक पूरी तरह दादागिरी करते हुए लूट खसोट कर रहे हैं। शिवसेना का कहना है कि अगर सोमवार से गुरुवार टिकट पचास रुपए होती है तो उसके साथ खाने पीने का कॉम्बो पैक खरीदने के लिए लोगों को मजबूर किया जाता है। शिवसेना ने कॉम्बो और पार्किंग पर तत्काल रोक लगाने की मांग की है।
आज मॉल के थिएटर संचालकों को हम ज्ञापन देने आए हैं। ये जो जबरिया रेट लेते हैं, दो सौ रुपये, तीन सौ रुपये टिकट का रेट लेते हैं और वेकेशन के समय ये लोग चार सौ रुपये, पाँच सौ रुपये कर देते हैं। हम इनका विरोध करते हैं और ये सोमवार से लेकर गुरुवार तक के जो टिकट सस्ती करते हैं, उसके बाद ये लोग ज़बरदस्ती एक नियम लागू करते कि आपको कॉम्बो खरीदना पड़ेगा। भाई हमको कॉम्बो नहीं चाहिए तो ज़बरदस्ती नहीं करना चाहिए, इसी को मांग को लेकर आ रहे हैं। अगर पचास रुपये टिकट का रेट है सोमवार से लेकर गुरुवार तक तो पचास रुपये ही निर्धारित किया जाए, कॉम्बो के लिए किसी को प्रेशर न किया जाए और टिकट का रेट घटाया जाए। हमने आठ दिन का समय दिया है, आज शुक्रवार है, अगले शुक्रवार को आके हम घोर विरोध करेंगे। इसकी स्वयं जवाबदारी मॉल के संचालक को होगी, या हमको तोड़फोड़ करना पड़े तो तोड़फोड़ करेंगे। आम आठ दिन का समय दिए, आठ दिन के अंदर रेट नहीं घटता है टिकट का तो अगले आठवें दिन के अंदर शुक्रवार के दिन फिर हम इस मॉल के अंदर आएंगे।
शिवसेना का कहना है कि इस मुद्दे को राज्य सरकार के ध्यान में लाकर इसका जल्द निराकरण करना होगा। बहरहाल शिवसेना ने कॉम्बो और पार्किंग व्यवस्था को बंद करने के लिए मॉल मालिकों को आठ दिन का समय दिया है। उनके द्वारा ऐसा नहीं करने पर शिवसेना उग्र आंदोलन करेगी। देश टीवी के लिए कैमरामैन ऋषि नेताम के साथ कुलभूषण सिंह की रिपोर्ट।
और वक्त हो चला है छोटे से ब्रेक।